तो फ्रेंड, जैसा कि हम सभी जान रहे हैं कि ahuja ने एक नया amplifier को लॉन्च किया है, जिसका कि मॉडल नंबर है xda 7002। तो फ्रेंड, इसमें कुछ अच्छा भी है और कुछ बुरा भी है। तो क्या है अभी हम आप लोगों को वीडियो में आगे बताएंगे फ्रेंड, और साथ ही जानेंगे इस amplifier के साथ कौन सा बॉक्स परफेक्ट रूप से मैच करेगा और इस amplifier का क्या लेटेस्ट प्राइस है फ्रेंड। तो अभी हम पूरा डिटेल से जानेंगे इस वीडियो में, तो आप लोग वीडियो में बने रहिए और हमारे चैनल पे यदि नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करके हमें सपोर्ट जरूर कीजिए फ्रेंड। तो चलिए बिना लेट किए हुए हम अपने वीडियो को शुरू करते हैं। फ्रेंड, यहाँ आप देख पा रहे हैं ये है ahuja का new amplifier, जिसका कि मॉडल नंबर है फ्रेंड xda 7002, ये इसका मॉडल नंबर है। तो फ्रेंड, यहाँ आपको बता दें कि ये amplifier क्लास डी का amplifier है। जैसा कि हम सभी जानते हैं कि class A, class A B, class D, class H इस प्रकार का amplifier होता है फ्रेंड। तो ये क्लास डी का amplifier है और यहाँ जो इस amplifier का डंपिंग फैक्टर है फ्रेंड वो 1000 है, जो कि ahuja ने सबसे ज़्यादा इसमें रखा है। अभी तक का जितना भी ahuja का पावर amplifier है फ्रेंड, तो सबसे ज़्यादा डंपिंग फैक्टर इसमें ही हमें देखने को मिलता है, जो कि इसका खास बात है। और इसमें क्या बुरा है फ्रेंड अभी हम आपको आगे बताएंगे, तो वीडियो में बने रहिए। फिलहाल में हम अभी देखते हैं इसके फ्रंट पैनल पे और बैक पैनल पे क्या-क्या हमें देखने को मिल जाता है फ्रेंड। तो चलिए यहाँ शुरू करते हैं। तो फ्रेंड, यहाँ आपको सबसे पहले फ्रंट पैनल पे देखिए एक पावर स्विच मिल जाता है देखने को, जिसमें कि आप इजीली जिसको प्रेस करके अपने पावर को ऑन ऑफ कर सकते हैं फ्रेंड। आगे बात करें फ्रेंड, यहाँ तो हमें दो गेन मिल जाता है, जैसा कि आपको दिख रहा होगा फ्रेंड, जो कि चैनल ए के लिए एक है और चैनल बी के लिए दूसरा भी है। तो फ्रेंड यहाँ आगे बात करें फ्रेंड, फ्रेंड यहाँ चैनल ए और चैनल बी के गेन के बीच में हमें कुछ एलईडी देखने को मिलता है, जो कि अलग-अलग चैनल के लिए है। जहाँ की फ्रेंड आपको प्रोटेक्ट का एलईडी मिलेगा, टेम्परेचर का मिलेगा, क्लिप का मिलेगा, सिग्नल का मिलेगा और पावर एलईडी प्रत्येक चैनल के लिए मिलेगा फ्रेंड। तो यहाँ दोनों तरफ यहाँ पाँच-पाँच एलईडी बल्ब आपको देखने को मिल जाएगा, जो कि दोनों गेन के बीच में होगा फ्रेंड। और आगे बात करें फ्रेंड यहाँ तो इस amplifier के बॉडी पे आपको xda 7002 जो कि इसका मॉडल नंबर है वो आपको नज़र आ जाएगा फ्रेंड, जो कि इसके बॉडी को कटिंग करके बनाया है, वो कभी मिटने वाला नहीं है और बहुत अच्छा देखने में भी लग जाता है फ्रेंड। अब हम फिलहाल में बात करेंगे इसके बैक पैनल के बारे में, तो चलिए इसका बैक पैनल देख लेते हैं। तो फ्रेंड ये रहा इसका बैक पैनल, जहाँ की आपको दिख रहा होगा तीर के निशान से फ्रेंड यहाँ आपको ahuja का लोगो मिल जाएगा, जो भी इसका लोगो है वो आपको देखने को यहाँ मिल जाएगा फ्रेंड। और यहाँ आप देख पा रहे हैं जो कि दूसरा तीर आपको दिख रहा है फ्रेंड, यहाँ आपको चैनल ए और चैनल बी दोनों के लिए इनपुट देखने को मिलेगा। चाहे आप जिस प्रकार से इनपुट करें फ्रेंड वो आपको यहाँ देखने को मिल जाएगा, दोनों सिस्टम इसमें दिया हुआ है। तो फ्रेंड इसके जस्ट बगल में दोनों तरफ यानी कि दोनों चैनल के लिए अलग-अलग आपको लो पास फिल्टर स्विच मिलेगा फ्रेंड, चैनल ए और चैनल बी दोनों के लिए अलग-अलग, जैसा कि आपको दो तीर दिख रहा होगा फ्रेंड। और यहाँ आपको बता दें कि फ्रेंड इसमें जो है आप आसानी से इसको क्रॉस ओवर के जैसा सेटिंग कर सकते हैं, यानी कि यदि आपको बेस बजाना है तो आप बेस के लिए इसको सेटिंग कर सकते हैं, यदि आपको टॉप बजाना है तो टॉप के लिए सेटिंग कर सकते हैं फ्रेंड। दोनों चैनल में अलग अलग दिया हुआ है, जो कि बहुत अच्छा है फ्रेंड। और इसके बाद बात करते हैं फ्रेंड, यहाँ आप देखिए एक फ़ैन हमें देखने को मिल जाता है, जो कि आपको गोल नज़र आ रहा होगा यहाँ से। फ्रेंड यहाँ हम सभी जानते हैं कि क्लास डी amplifier में जल्दी से आपको फ़ैन देखने को नहीं मिलेगा, लेकिन इस amplifier में एक फ़ैन भी दिया हुआ है, जबकि दो चैनल का amplifier है, लेकिन एक फ़ैन से ही काम चल जाता है फ्रेंड। आगे बात करें तो फ्रेंड आपको फ़ैन के जस्ट बगल में इसके आउटपुट का सेक्शन आपको देखने को मिल जाएगा, जहाँ से कि आप अपने वायर के द्वारा या फिर स्पीकर वगैरह के द्वारा आप इसका आउटपुट ले सकते हैं फ्रेंड। और फ्रेंड यहाँ हम भूल गए थे, देखिए ये जो बाद में हमने आपको यहाँ तीर दिखाया है, इसमें आप देख पा रहे हैं यहाँ लिमिटर का स्विच मिल जाता है और एक पावर केबल जो कि इसमें पावर देने के लिए होता है वो आपको यहाँ देखने को मिल जाता है फ्रेंड। फ्रेंड चलिए अब हम बात करते हैं कि ये amplifier हमें कितना वाट का आउटपुट देता है, कितने ओम पे कितना वाट का आउटपुट देता है फ्रेंड। तो वीडियो में बने रहिए फ्रेंड, और साथ ही साथ जानेंगे कि कौन सा बॉक्स इसके लिए परफेक्ट होगा। तो फ्रेंड यहाँ आपको बता दें कि ये क्लास डी का amplifier है, और आपको बताते चलें कि फ्रेंड यहाँ ये एट ओम पे तेरह सौ पचास वाट पर चैनल आउटपुट देता है फ्रेंड। चैनल ए पे तेरह सौ पचास और तेरह सौ पचास चैनल बी पे, जहाँ की आप बारह सौ वाट से लेकर तेरह सौ वाट का स्पीकर आराम से एक एक स्पीकर यूज कर सकते हैं, बेस वाला स्पीकर फ्रेंड। और आगे बात करें फ्रेंड ये फोर ओम पे, तो फोर ओम पे आपको चौबीस सौ वाट पर चैनल आउटपुट देगा, यानी कि दो दो स्पीकर आप एक एक हज़ार वाट का यदि आप लगाना चाहते हैं फ्रेंड तो आप दो दो स्पीकर लगा सकते हैं, नहीं तो बारह सौ वाट का भी दो स्पीकर आप एक चैनल पे और दो स्पीकर दूसरे चैनल पे लगा सकते हैं फ्रेंड। और फ्रेंड यहाँ बात करें इसके टू ओम की, तो टू ओम में ये फ्रेंड नो रिकमेंड है, जो कि इसमें बुरा बात यही है फ्रेंड, आप देख रहे होंगे कि जितना भी ahuja का पावर amplifier है सभी amplifier टू ओम पे रिकमेंड है, लेकिन ये amplifier जो है टू ओम के लिए नहीं बना है, ये सिर्फ बेस बजाने के लिए यानी कि एट ओम और फोर ओम के लिए बना है फ्रेंड। फ्रेंड ये amplifier फोर ओम पे चौबीस सौ वाट पर चैनल का आउटपुट दे देता है, इसलिए हम इसके लिए अभी बॉक्स खोजेंगे फ्रेंड कि कौन सा अच्छा होगा। तो चलिए कुछ हम मैचिंग करके देखते हैं फ्रेंड। फ्रेंड यहाँ मैंने ahuja का ही बॉक्स को ऐड किया है, जो कि काफ़ी अच्छा होने वाला है, क्योंकि ahuja का ही amplifier है और ahuja का ही बॉक्स रहेगा तो काफ़ी अच्छा रिजल्ट आपको निकाल के दे देगा फ्रेंड। यहाँ आप किसी भी कंपनी का स्पीकर चला सकते हैं, कोई दिक्कत होने वाला नहीं है। तो फ्रेंड आपको बता दें कि जो मैंने बॉक्स ऐड किया है उसका मॉडल नंबर है एस डब्ल्यू एक्स इक्कीस सौ। फ्रेंड दो हज़ार वाट का बॉक्स है, यानी कि एक बॉक्स दो हज़ार वाट का है। तो चलिए कुछ डिटेल इस बॉक्स के बारे में जान लेते हैं फ्रेंड कि ये कैसे amplifier पे मैच करेगा फ्रेंड। आपको बता दें कि फ्रेंड फ्रेंड इस बॉक्स के अंदर आपको दो स्पीकर देखने को मिलेगा, इसलिए हम इसको डुअल बेस भी कर सकते हैं। ऐसा नहीं है कि ये एक स्पीकर ही लगा है इसमें अठारह इंच का जो कि दो हज़ार वाट का है, ऐसा नहीं है फ्रेंड। इसमें दो स्पीकर लगा है जो कि एक एक हज़ार वाट का दो स्पीकर है इस बॉक्स के अंदर, जो कि दो हज़ार वाट बन जाता है फ्रेंड।
आप जानते होंगे कि ahuja का एक बॉक्स आता है जो कि बेस वाला है, जिसका कि मॉडल नंबर है एस डब्ल्यू एक्स एक हज़ार। तो फ्रेंड उस बॉक्स में जो स्पीकर लगा है एक हज़ार वाट का, वही सेम स्पीकर इस भी बॉक्स में लगा है, जहाँ की यहाँ दो स्पीकर एक ही बॉक्स के अंदर लगा है और उसमें एक स्पीकर है फ्रेंड। फ्रेंड यहाँ आपको बताते चलें कि इस बॉक्स के अंदर जो भी स्पीकर लगा है अठारह इंच का, उसमें फ्रेंड आपको पाँच इंच का वॉइस कॉइल देखने को मिलता है उस स्पीकर के अंदर, जो कि काफ़ी अच्छा है फ्रेंड, बैस के लिए तो बहुत दमदार होने वाला है फ्रेंड। बात करें फ्रेंड यहाँ इसके इम्पीडेंस की, तो फ्रेंड यहाँ इम्पीडेंस जो है इसका वो फोर ओम हो जाता है, क्योंकि एक स्पीकर एट ओम का है फ्रेंड और दोनों स्पीकर अंदर में जो है पैरेलल में जुटा हुआ है, तो इसलिए ये जो बॉक्स का इम्पीडेंस है इसका इम्पीडेंस फोर ओम हो जाएगा फ्रेंड, जो कि काफ़ी अच्छा हमारे amplifier से मैच कर जाएगा। फ्रेंड यहाँ हम जान लेते हैं इस बॉक्स का वज़न की कितना है। तो फ्रेंड आपको बता दें कि इस बॉक्स का वज़न निन्यानवे किलो है, यानी कि एक क्विंटल के बराबर आप मान के चलते हैं फ्रेंड, एक बॉक्स का वज़न आपको एक क्विंटल देखने को मिल जाएगा। साथ ही साथ बात करें फ्रेंड कि ये मैच कैसे करता है, तो आपको आइए हम यहाँ पूरा डिटेल से समझाते हैं। तो फ्रेंड जैसा कि हम सभी जान रहे हैं कि ahuja का xda 7002 जो कि फोर ओम पे चौबीस सौ वाट देगा आउटपुट हमें। तो यहाँ अभी आप देख पा रहे हैं फ्रेंड, ये जो बॉक्स मैंने ऐड किया है एस डब्ल्यू एस इक्कीस सौ जो कि दो हज़ार वाट का है, ये भी फोर ओम पे ही चलेगा और जो कि दो हज़ार वाट लेगा फ्रेंड। तो यहाँ amplifier मेरा चार सौ वाट ज़्यादा हो रहा है फ्रेंड। जैसा कि हम सभी को पता है कि बेस बजाने के लिए हमें amplifier का हेडरूम बहुत ज़्यादा छोड़ना चाहिए, यानी कि कम से कम 200 से 300 वाट ज़रूर छोड़ना चाहिए फ्रेंड। जैसा कि यहाँ आपको दिख रहा होगा ये बॉक्स 2000 वाट ले रहा है और amplifier 2400 वाट देगा फ्रेंड। तो आपको बता दें कि यहाँ 400 वाट का हेडरूम छूट रहा है, जो कि काफ़ी अच्छा होने वाला है बेस को बजाने के लिए, क्योंकि बेस में जो है फ्रेंड बड़ा बड़ा कोयल लगा होता है बेस स्पीकर में, जो कि तेज़ी से ऊपर नीचे होगा फ्रेंड। तो यहाँ ये बहुत अच्छा मैच कर जाएगा। यहाँ आप इसके जगह पे एस डब्ल्यू एक्स छब्बीस सौ का जो बॉक्स आता है फ्रेंड उसको भी चला सकते हैं, जो कि छब्बीस सौ वाट का है, लेकिन amplifier थोड़ा सा दो सौ वाट कम ही पड़ जाएगा, लेकिन बेस में जो है फ्रेंड दो सौ वाट आपको अधिक छोड़ना चाहिए amplifier का पावर, तभी जो है फ्रेंड आपका बेस से अच्छा रिजल्ट निकल पाएगा। फ्रेंड यहाँ मैंने जो है सभी बात का ध्यान रखा है, क्योंकि हेडरूम छूटना बहुत ज़रूरी है बेस को बजाने के लिए, इसलिए मैंने यहाँ एस डब्ल्यू एक्स इक्कीस सौ को ही ऐड किया है फ्रेंड इस वीडियो में। आगे बात करें फ्रेंड, तो यहाँ आप इस प्रकार से इजीली तरीके से एक एक बॉक्स एक एक चैनल पे चला सकते हैं, जैसा कि हम सभी जान रहे हैं फ्रेंड, जो कि मैंने पहले ही बताया चौबीस सौ वाट का आउटपुट है और दो हज़ार वाट बॉक्स लेगा और काफ़ी अच्छा से आपको रिजल्ट निकाल के दे देगा फ्रेंड। तो इस प्रकार से हम चला सकते हैं एक एक बॉक्स। अब हम बात करते हैं फ्रेंड इस amplifier के प्राइस के बारे में। तो फ्रेंड ये amplifier अभी मार्केट में नहीं आया हुआ है और जैसा कि मैंने डीलर से बात किया फ्रेंड, अब इस दस से पंद्रह दिन के अंदर ये मार्केट में देखने को मिल जाएगा। और जैसा कि उन्होंने प्राइस बताया कि साठ हज़ार के लगभग होगा इसका प्राइस। अभी हम कुछ नहीं कह सकते हैं, ज्यों ही अपडेट आता है इसके प्राइस के बारे में मैं आपको वीडियो के माध्यम से ज़रूर बताऊंगा फ्रेंड, और साथ साथ में amplifier को भी लाइव दिखाऊंगा। तो चलिए आज के वीडियो में इतना ही, मिलते हैं फिर किसी अगले नए वीडियो में।